राजस्थानी कलाकारों को बठिंडा में आतंकवादी समझकर पकड़ा। गानों की शूटिंग करने के लिए गए थे बठिंडा। असलियत सामने आने पर पुलिस ने ली राहत की सांस। बठिंडा में आर्मी कैंप के पास कुछ लोग गाड़ी में घूम रहे थे। लोगों ने इधर से उधर आते जाते देखा तो आतंकी समझ पुलिस को सूचना दे दी। पुलिस ने भी तुरंत हाई अलर्ट जारी कर दिया और काफी भाग दौड़कर इन लोगों को हिरासत में ले लिया। इस दौरान काफी तमाशा हुआ और हड़कंप मच गया। बाद में जांच में खुलासा हुआ कि ये लोग राजस्थानी कलाकार हैं और यहां शूटिंग के लिए आए गए थे। इसके बाद पुलिस ने राहत की सांस ली। इन लोगों को रात में स्कॉर्पियो वाहन में घूमते समय हिरासत में लिया गया था। राजस्थान से गानों की शूटिंग करने आए कलाकार अपनी गाड़ी में घूम रहे थे। दरअसल बठिंडा की सैनिक छावनी के साथ लगे ग्रीन सिटी कॉलोनी में देर शाम एक गाड़ी दाखिल हुई। कॉलोनी के गेट पर सूचित किए बिना गाड़ी इधर उधर घूमने लगी। गाड़ी को घूमते देख इसमें सवार लोगों को आतंकी समझकर किसी ने पुलिस को फोन कर दिया। इसके बाद पुलिस ने शहर में हाई अलर्ट जारी कर नाकाबंदी कर दी और वाहनों की चेकिंग शुरू की। कॉलोनी में रहते कुछ पूर्व सैनिकों व लोगों ने बताया कि घूमने वालों का हुलिया कश्मीरी आतंकियों की तरह है। इससे पुलिसकर्मियों के होश उड़ गए। पुलिस ने ग्रीन सिटी से सीसीटीवी फुटेज प्राप्त की। इसमें गाड़ी का नंबर 1415 दिखा। गाड़ी नंबर को ट्रेस कर लाइन पार इलाके में रहते इसके मालिक सोनू के पुलिस पहुंची। सोनू ने बताया कि एक बुजुर्ग ड्राइवर गाड़ी को चलाता है, लेकिन वह रात में गाड़ी लेकर नहीं चलता है। उसने बताया कि उसकी दूसरी गाड़ी 1915 नंबर हो सकती है। फिर उसके ड्राइवर को फोन किया तो उसने बताया कि उक्त गाड़ी किराए पर बुक की गई थी। उसने बताया कि वह पहले मिनी जू में गए थे और फिर ग्रीन सिटी में। गाड़ी वीडियो एडिटर राजमान ने बुक कराई थी। इसके बाद थाना कैंट पुलिस की टीम राजमान के घर पहुंची। पूछताछ में राजमान ने बताया कि उनके गीत की शूटिंग थी। राजस्थान के कलाकारों राकेश कुमार, अनिल, कृष्णा, कंचन, सीमा, अविनाश, पवन व मोनू को उनमें बुलाया गया था। राजमान ने उनको शूटिंग की क्लिप्स दिखाई और उसके फोटोज भी दिखाए। इसके बाद पुलिस ने राहत की सांस ली।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।